अब जोगाइस स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए ब्लोक में तो गईस आप लोंग सब कैसे हैं आसा करता हूं आप लोंग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे तो गाइस आज हम लोगों को गाड़ी धोना है तो गाइस देख सकते हैं यह समय पूरा मिट्टी वगे रहा है और इधर अंदर में भी मिट्टी भरा है तो काफी दिनों से ट्रेक्टर पूरा कीचड कीचड से भढ़ा है हलका हलका कल उपर का दोए हैं तो इसको आज धोने क के लिए समाज देंगे तो इसको लेके जाएंगे अपन लोग डेम जाएंगे डेम में लेके जाएंगे और इसको अच्छे से दोएंगे और फिर पिकनिक का भी प्लान बनाये हैं हो सके तो चिकन लेके जाएंगे या तो फिर अंडा लेके जाएंगे तो देखेंगे क्या ले और भालू अर्मय ट्रेक्टर को धोने के लिए जाएंगे तो अभी नदी का इलाका में आये हैं देखें और अभी पानी थोड़ा कम है अभी हापता दिन से पानी अभी नहीं आया है तो पानी कम है तो बालू निकालने के लिए बन रहा है तो अभी धर लीड बना दिया है त और अभी बालू लोट करते हैं फिर इसके बाद जाएंगे अपन लोग डेम गाड़ी धोने के लिए और पिकनिक भी मनाएंगे अभी भरना सुरू कर दिये हैं यह दोनों लोग भर रहे हैं आज काम करने वाली मिल गए हैं तो हम लोग काम नहीं कर रहे हैं और यह देखिए भर दिये हैं थोड़ा सा भरे हैं अभी शुरुआत किये हैं और कुछ देर में भर लेंगे झाल कि कीज़ से रखेंगर कर दोल्भाइब। तो फाइनली गाइस बालू को खाली करके हम लोग आ गए है डेम में गाइस एक जगह हल जोतना था तो नांगर फसा की में आया और उधर से हल जोतके अभी आ गया हूँ तो गैस आज हम लोग बालू दो ट्रिब किये तो इसके वज़े से थोड़ा लेट भी हो गये है और अभी साम का टाइम है दोपहर का दोपहर में आने का था यहाँ तो दोपहर में नहीं आ पाए और एक करना था इसके लिए तो अभी साम हो गया है तो आये हैं तो नांगर भी जोतना था उसके लिए नांगर फसा क्या आया तो नांगर जोतके कंप्लेट हो गया है तो गाइस ट्रेक्टर को अभी कुछ देर में अंदर लेके जाऊंगा मतलब किनारे पानी के किनारे तो वहां दोना है और गाईस इधर भालू इधर यह अपना रांधा माटा वाला काम संभाल लिया है और यह हम लोग लेके आये थे घर से 5-6 पीस और पानी के लिए बोटर और चावल भी लेके आये हैं चावल भी बनाना है उसके बाद में तो गाइस यह लोग पानी नहीं लाए बोरिंग से भरके यह डेम का पानी यूज करने इसको बालने में चलेगा तो गैस अभी ट्रक्टर को स्टार्ट करके भी लेके जारा हूं डेम के पानी के नजदिक में और गैस इधर मचली मार रहे हैं बंसी से तो गैस ट्रक्टर को लगा दिये हैं धोने के लिए और अभी सबसे पहले पानी मार के पानी सब्तर मार देंगे तो कितना भी मिट्टी वगर है सब फूलेगा के बाद एक देर बाद आके फिर और फड़ा प्रेसर से पानी मारेंगे फिर उसके बाद में रगड़ना करेंगे तो गैस पानी से ट्रक्टर को भीगा दिये हैं जो कीचड़ वगर है सब अभी कुछ देर भूलेगा उसके बाद में फिर और प्रेसर से पानी मार देंगे इसके बाद में फिर रगड़ना सुरू करेंगे तो गैस अलू और अंड़ा को उबाल के निकाल लिए हैं थोड़ा अंड़ा नहीं पकाए रिखें और अभी अंड़ा को छिल दिये हैं अलू को भी छिल दिये हैं और गैस इधर कड़ाही में तेल डाल दिये हैं तेल भी ग अंडा को मैं फ्राई कर लेता हूं तो गाइस यह देखिए इसको फ्राई कर रहे थे अंडा को तो पूरा इसमें का पीला सफे दलग-अलग हो गया है और यह देखिए पूरा बोटो-बोटो हो गया है यह क्या बोटो है साइदो पीला वाला भाग का बोटो-बोटो है यह दिखिए गाइस पूरा रसा बन गया है प्याज वाज के दवात और तो हमने एकदम बिल्कुल लेट में करा तो हमने चिल जवा बाल्टिन वाल्टिन के धेर के और कपड़ा उप्ला के अब मुए बनाई ले जो थो मैं तो गैस अभी यहां अगेरा को चिल दिये और फ्राइट होई गया है अलू को भी चिल के उसको कर दिये है और गैस पे आज अगेरा सब कट गया है तो अभी भालू और इन लोग को तिनों लोगों को भेज रहे हैं यह लोग अभी ट्रेक्टर को भोते रहेंगे तब तक मैं इधर आंडा का सब्जी बना लेता हूँ तो गैस ओ देखिए अभी धोर है